हेलो फ्रेंड्स, आरबीआई की भाई कुछ भी बातें हो गई पर मार्केट में कोई फ़र्क नहीं, मार्केट भागी चली जा रही है। तो पूरी बात करेंगे क्या करना है क्या नहीं करना है। कुछ पके पकाए स्टॉक थे वो भाग गए हैं, कुछ पके पकाए बाइंग लेवल के आसपास आए गए हैं, तो उनके लिए भी देख लेंगे क्या करना है। और उससे पहले विप्रो में भाई दो न्यूज़ आ रखी हैं, एक नेगेटिव न्यूज़ है एक पॉजिटिव न्यूज़ है। और बात कर लेते हैं भाई पूरी। तो विप्रो ने भाई स्टेक सेल किया है जो इनका था इंसोनो में, और छिहत्तर मिलियन डॉलर का स्टेक था, तो इसे भाई इन्होंने बेच दिया है। और अब आगे देख लेते हैं भाई और दूसरी क्या खबर है। दूसरी खबर यह है, विप्रो एरोस्पेस ने भाई इकतीस मिलियन डॉलर की बिड की है, एक्वायर किया है, जो कि बैंक करप्ट हो गई थी US supplier of Boeing INC, तो इसको भाई इन्होंने भाई ख़रीदा है। तो ये एक पॉजिटिव न्यूज़ हो सकती है विप्रो के लिए। और अब ये पूरी खबर है, आप भाई डीपली पढ़ सकते हैं। और अब मैं चार्ट पर ले जाता हूँ भाई, ज़्यादा टाइम नहीं बर्बाद करूँगा आपका। और विप्रो को हमने यहाँ पे ख़रीदा था चार सौ रुपये के आसपास, और मेरी वीडियो लास्ट में आ रही है वो देख लेना, यहाँ कहीं यहाँ पे आएगी, यहाँ देख लो, नहीं तो लास्ट वाले आएगी उसमें देख लेना। जब इधर ही चल रहा था मैंने कंसीडर किया था यहाँ पे ख़रीदने के लिए, और उसके बाद से मौका नहीं दिया है। तो अभी तो भाई बहुत भागा हुआ है, बावन वीक के समथिंग हाई पे चल रहा है, तो अभी तो नहीं खरीदेंगे, मौका आएगा इसमें। और जैसे मार्केट चल रही है भाई ऑल टाइम हाई के आसपास, तो उसमें भी थोड़ा बहुत तो भाई प्रॉफिट बुकिंग आएगी, करेक्शन का उसी का वेट कर रहा हूँ मैं, तो इनमें भी आएगा करेक्शन। स्टॉक भी भाई आईटी वाले काफ़ी भागे हुए हैं, तो इस करेक्शन आएगा तो इस इनको भी पकड़ेंगे। और अभी तो भाई कुछ बाइंग अपॉर्चुनिटी ज़्यादा है नहीं, R S I seventy one की है, तो भाई काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, और यहाँ पर भी बाई सिग्नल बन गया है, तो वेट एंड वॉच है विप्रो में। अभी कोई जल्दीबाजी नहीं है भाई इतना महंगा खरीदने की, जब सस्ता होगा, जब आएगा थोड़ा प्रॉफिट प्रॉफिट बुकिंग आएगी, जब डिस्काउंट मिलेगा तब खरीदेंगे इसको। और बाकी पके पकाए स्टॉक में एयरटेल तो भाग ही गया है, और एक H D F C life बचा है जो भाई रेंग रहा है, अभी तक भागा नहीं, और नौकरी आज आ गया था बाइंग लेवल के आसपास, तो आप खरीद सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो ज़्यादा कोई स्टॉक बचे नहीं है, ये दो ही स्टॉक हैं, और मैक्सिमम सारे स्टॉक भाग ही रखे हैं जितने भी मैंने बताए थे। ब्रिटानिया भी भाग गया है आज, हिंदुस्तान यूनिलीवर भी भैया आज कुछ भाग गया, तो मैक्सिमम स्टॉक भाग रखे हैं, तो अभी कुछ है नहीं ज़्यादा कुछ पका पकाया, और बाद में डिस्कस करेंगे। और स्टॉक स्पेसिफिक रहना है, मार्केट कहीं भी रहो हमें क्या मतलब है, मार्केट पंद्रह से ऊपर चला जाए, हमें भाई स्टॉक स्पेसिफिक रहना है, जिस स्टॉक में वैल्यू है उसको पकड़ेंगे, और भागते हुए स्टॉक के पीछे तो हम रहते नहीं हैं। बाकी आप वीडियो को भाई लाइक कर देना और शेयर कर देना दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद दोस्तों।